प्रिय मित्रों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल StudyWithPradeep पे। पटना कोचिंग संस्थान के खान सर, जिन्हें आप जानते हैं, लगभग सात यम उनके सब्सक्राइबर हैं और कोचिंग संस्थान के खान सर लगातार भारत के मुद्दे पर, विश्व के मुद्दे पर और अपने पढ़ाने की स्किल के कारण, अपने पढ़ाने की शैली के कारण, टीचिंग स्किल के कारण बहुत फेमस है, युवाओं में बहुत फेमस है। लेकिन आजकल वो विवादों में फंस गए हैं। विवाद क्या है उस पर भी चर्चा करेंगे। विवाद उनके नाम को लेकर के है और जी न्यूज़ के दिए गए इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि उनका नाम खान सर नहीं है। जी न्यूज़ पे अगर आपने नहीं देखा होगा तो आप देखिएगा, जी न्यूज़ पे एक जब उनसे पूछा गया तो जी न्यूज़ पर उन्होंने बताया कि उनका नाम खान सर नहीं है। उसके बाद आगे बहुत सारी बातें हैं। क्या यह विवाद है या वाकई में ये विवाद है या विवाद के अंदर बिजनेस छुपा हुआ है, इस पे भी चर्चा करने वाले हैं और सत्य और सटीक के माध्यम से आपको एक एक करके सारी चीज़ें बताने वाले हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। आप जानते हैं कि यूपी ट्रिपल एस सी पेट की वैकेंसी निकाल दी गई है, जिसमें आपकी बम्पर भर्ती होने वाली पचास हज़ार से ज़्यादा पदों पर भर्ती होने वाली है, जिसकी प्री की तैयारी के लिए आपको अपने चैनल पे यहाँ पे StudyWithPradeep पे फ्री की क्लासेस दी जा रही हैं। आपको पूरी क्लासेस फ्री मिलेंगी, नोट्स और पीडीएफ नोट्स लेकर के और आपके प्रैक्टिस पेपर सब कुछ आपको फ्री में प्रोवाइड कराए जाएंगे। StudyWithPradeep पे जिस चैनल पे आप यह देख रहे हैं, चैनल अपने यूपी ट्रिपल एस सी को रजिस्टर करने के लिए आपको एक नंबर दिया गया eight double zero four one zero nine nine eight nine. इस नंबर से आप हमें टेलीग्राम पे लेकर के और आप क्या कहते हैं यहाँ पे whatsapp पे अलग अलग साइट पे भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं। तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। सारे मुद्दों पे चर्चा करेंगे, खान सर के बारे में भी चर्चा करेंगे। तो आपको सबसे पहले मैं बता दूं, बहुत पहले आपने बचपन में पढ़ा होगा कि यहाँ पे देखिए लिखा है, जात न पूछो साधु की, पूछ लीजियो ज्ञान, और मोल करो तलवार का, पड़ा रहन दो म्यान। दुनिया में कोई भी व्यक्ति किसी भी जात, धर्म, मजहब, क्षेत्र कहीं से हो, उससे हमसे क्या मतलब। उस व्यक्ति के कृत्य यानी कार्य उस व्यक्ति को अमर रखते हैं। आपने सुना कि रावण जब मरने वाला था तो उसने कहा कि जब हम जब जब राम का नाम आएगा तो हमारा नाम अवश्य आएगा। उसी तरह से कृष्ण और कंस है तो जब जब कृष्ण का नाम आता है कंस का नाम जरूर आता है। उसी प्रकार से दुनिया में कोई भी व्यक्ति है, चाहे वो जो भी हो, उसके जात से हमसे क्या मतलब है, उसके धर्म से हमसे क्या मतलब है, उसके मजहब से हमसे क्या मतलब है। जो गरीबों का मसीहा बन करके पटना में कोचिंग संस्थान चलाने वाला व्यक्ति, जितने में आप कोल्ड ड्रिंक पीते हैं उतने फीस लेकर के अगर कोई कोचिंग संस्थान चला रहा है और लगातार आपके लिए कार्य कर रहा है, चाहे ऐप पे कार्य कर रहा हो, चाहे आप जैसे कार्य कर रहा हो, वह व्यक्ति आपके लिए लगातार अगर काम कर रहा है तो इस व्यक्ति का सपोर्ट करने के बजाय आप उसे मानसिक टेंशन दे रहे हैं। यह टेंशन ना सिर्फ मीडिया के माध्यम से दिया जा रहा है, सोशल मीडिया के माध्यम से दिया जा रहा है, उसे गलत तरह से बहुत सारे उसके वीडियोज़ पे मैंने देखा कि खान सर के वीडियोज़ पे गालियां तक दी जा रही। ठीक है, नाम खान सर है तो आप खान सर बोलें ना बोलें एक अलग का मैटर है, लेकिन आपके अपने अंदर के छुपे हुए इस बेमनस्य को कितनी तरह पढ़ा लिया मनुष्य हम समझ नहीं पाते। जो मुस्लिम बंधु आज तक उनका सपोर्ट करते थे, खुल के सपोर्ट करते थे और अपने आप को गौरवान्वित महसूस करते थे ये कहते हुए कि हम खान सर के स्टूडेंट हैं, आज वही मुस्लिम बंधु उनका विरोध कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि कहीं से सुनने में आ गया कि उनका नाम अमित सिंह है, कहीं से पोस्टर रिलीज हो गया कि उन्होंने चूड़ा पहना हुआ है, चंदन लगाया हुआ है, राखी बांधा हुआ है। एक टीचर की कोई जात नहीं होती। जब वो टीचर क्लास में घुस जाता तो उसके समस्त लोग जितने भी होते हैं वो सारे स्टूडेंट उसके स्टूडेंट होते हैं और उसका कोई जात मजहब धर्म नहीं होता है। वो ज्ञान के ही अपने बल पे जीतता है, उसका ज्ञान कितना है इसी से उसको परखा जाता है, उसको समझा जाता है, जाना जाता है। यहाँ पे तो बातें उल्टी पड़ रही हैं कि वो बेचारा काम कर रहा है आपके लिए, दिन रात जो रिसर्च कर रहा है, रिसर्च करके टीम पूरी एक एक चीज़ें लेकर के आते हैं, मुद्दे बताते हैं जो हमारे न्यूज़ चैनल नहीं बताते हैं, उस मुद्दों को अगर व्यक्ति बता रहा है, आपके लिए रिसर्च कर रहा है, तो उस व्यक्ति को आप इस तरह से मानसिक टेंशन क्यों दे रहे हैं? मान लेते हैं कि उनका नाम खान सर नहीं है, मान लेते हैं उनका नाम अमित सिंह है, मान लेते हैं उनका नाम, उन्होंने जी न्यूज़ के इंटरव्यू में बताया कि उन्हें बचपन में उनकी माता उन्हें बिसड़ू कह के बुलाती थी तो उनका नाम बिसड़ू ही है मान लेते हैं। तो इस तरह से अगर किसी भी मुद्दे पे अगर हम चर्चा करें तो क्या दिक्कत है भाई? अगर उनको बिसड़ू कहा जाता है, उन्हें फैजल खान कहा जाता है, उन्हें जिलाउद्दीन कहा जाता है, उन्हें उन्होंने बहुत सारे अपने नाम बताए कि उसके अलग अलग दोस्त लोग अलग अलग नाम से बुलाते हैं। आपके भी बहुत सारे नाम होते हैं, बचपन में कोई आपको कुछ बुलाता है, कोई कुछ बुलाता है, आपके बगल में कोई बुलाता है, बुआ कुछ बुलाती है, मम्मी कुछ बुलाती है, चाची कुछ बुलाती है, तो इसका क्या मतलब कि आपका नाम। और एक चीज़ और देखिए, किसी का नाम होता है, खान क्या है, टाइटल है, खान क्या है, टाइटल है, ना कि नाम है। तो खान सर नाम से अगर चैनल बना है, ठीक है, तो खान किसी का नाम नहीं हो सकता, खान किसी का नाम नहीं हो सकता, वो टाइटल है। आप जानते हैं खान पठान ये सब टाइटल होती हैं, तो टाइटल है। खान सर नाम कैसे हो सकता है भाई? टाइटल से नाम कोई हो, हो सकता है किसी का? तो उनका नाम खान सर नहीं है, अब उनका नाम चाहे फैजल खान है, चाहे जो भी नाम है, नाम से किसी को क्या लेना देना है। आप उनके काम को देखो ना, किसी वीडियो को पढ़ो, उस वीडियो में पढ़ने पे अगर आपको अपने देसीपन नज़र आता है, एक देसी अंदाज में पढ़ाने वाला व्यक्ति है, कोई भी टीचर आपके सामने, मैं भी इतनी देर से बोल रहा हूँ, भोजपुरी क्षेत्र से बिलोंग करने वाला, लेकिन एक भी शब्द आपने भोजपुरी नहीं सुना। उसी प्रकार से बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर्स हैं, आप देखते होंगे कि उन्होंने हिंदी भी बोलना उन्हें परहेज लगता है, हिंदुस्तान में होकर के हिंदी भी परहेज है, वो इंग्लिश में बोलते हैं, कहते हैं हिंदी में हम कंफर्ट नहीं है। मतलब अब इससे बड़ी उनके लिए बदनामी की बात क्या हो सकती है कि अगर तुम हिंदुस्तान में पैदा हुए हो, तुम हिंदी में कंफर्ट नहीं हो तो बाहर में जाओ, तुम क्यों पढ़ा रहे हो, रहने दो, तुम्हें हिंदी तो आनी चाहिए, हिंदी तक नहीं आती है। अगला अगर देसी अंदाज में पढ़ा करके और हर एक चीज़ को व्यक्ति तक पहुंचा रहा है, तो ऐसे व्यक्ति के ऊपर इस तरह का इल्ज़ाम लगाना आपके लिए गुनहगार हो सकता है, गलत हो सकता है, नहीं कहना चाहिए, नहीं करना चाहिए।
कहा जा रहा है यहाँ देखिए, जात न पूछो साधु की, पूछ लीजिए ज्ञान, और मोल करो तलवार का पड़ा रहन दो म्यान। सज्जन की जात ना पूछकर वह व्यक्ति राष्ट्रभक्त है, देशभक्त है और उसके बावजूद सबसे बड़ी चीज़ है कि अपने काम के प्रति ईमानदार है, अपने कार्य को लगातार करता रहा है, कार्य करता रहा है और अपने जो भी सोच है, जो भी सार्थकता है, उस सार्थकता के साथ आगे बढ़ने का नियत है, परिश्रम है और उस नियत परिश्रम से लगातार आगे बढ़ रहा है। तो क्यों जलन हो रही? नहीं कर सकते हो तो जलो भी तो मत। वो आपने बस उसमें पढ़ा होगा ना कि लिखा रहता है पीछे जलो मगर दीपक की तरह, तो यार जलो तो कम से कम उजाला करो। और आपने वही भी किया, अभी बता रहा हूँ, उजाला तो कर दिया आप उसके जीवन में, लेकिन एक मानसिक टेंशन दिया ना, इस तरह से नहीं करना चाहिए किसी के साथ। तो यहाँ पर लिखा गया, देखिए अर्थ देख लीजिए, सज्जन की जात ना पूछकर उसके ज्ञान को समझना चाहिए। तलवार का मूल्य होता है ना कि उस मयान का जिसमें वो रखने का खोल का काम करता है। तो पहले तो आप यूपी ट्रिपल एस सी पेट का रजिस्ट्रेशन करने के लिए आप चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। नीचे डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया गया है या यहाँ पे नंबर है, इस नंबर पे आप व्हाट्सअप करके eight double zero four one zero nine nine eight nine से यूपी ट्रिपल एस सी के बैच में जुड़ सकते हैं, पेट के बैच में, जो आपके लिए पूर्णतः फ्री क्लासेस आपके जल्दी स्टार्ट कर दी जाएंगे। अब यहाँ पे एक मुद्दा और बचा है कि बिजनेस विवाद है कि बिजनेस। अब हो सकता है कि इन्हीं में से कोई निकल करके ऐसा काम कर दिया हो, विवाद खड़ा कर दिया हो। मैं आपको बता दूं कि एक दिन में खान सर ने छियानवे से सत्तानवे लाख रजिस्ट्रेशन किए हैं। जी हाँ, सत्तानवे, सॉरी माफ़ करिएगा, छियानवे से सत्तानवे हजार लाख नहीं, सत्तानवे हजार रजिस्ट्रेशन एक दिन में हुए हैं। कोचिंग में एडमिशन हुआ है ऐप पे, खान सर के ऐप पे सत्तानवे हजार लड़कों का रजिस्ट्रेशन एक दिन में हुआ है। तो इसका मतलब कि 24 घंटे में जहां आप किसी को बदनाम करने का प्रयास कर रहे हैं, तहां उसकी चमक और निखर रही है। तो इस प्रकार से आपकी तो सारी साजिश उल्टी पड़ गई। आप सोचे थे कि अगले को बर्बाद कर देंगे, तोड़ देंगे। बहुत सारे कोचिंग संस्थान भी ऐसी करती हैं कि वो सोचते हैं कि अगला आगे ग्रो कर रहा है ना तो उसको तोड़ दो, उसे आगे मत बढ़ने दो। तो इस तरह के सोच विचार अगर आपके माइंड में है तो ये आपके लिए गलत है। अगर आपको किसी बात पे डाउट है तो आप जी न्यूज़ पे जाकर के सारी चीज़ें देख सकते हैं। खान सर लाइव होकर के न्यूज़ एटीन पे, जी न्यूज़ पे अपने सारी बातों को बेबाकी से बताया था। आप वहाँ पे जा कर के देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, सुन सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं। तो यह एक प्रकार का बिजनेस भी हो गया कि जहाँ पे आप किसी व्यक्ति को परेशान करना चाह रहे थे, किसी व्यक्ति को बदनाम करना चाह रहे थे, तो वहां पर उस व्यक्ति का बिजनेस होगा। इसे कहते हैं सोने पे सुहागा। एक तो आप उसका शेयर भी कर रहे हैं, वो भी कर रहे हैं, और मैं खुले दिल से कह रहा हूँ, खुले मन से कह रहा हूँ कि मैं सपोर्ट करता हूँ, पूरी तरह से सपोर्ट करता हूँ कि कोई व्यक्ति अगर समाज के लिए, देश के लिए, अपने जनता के लिए, अपने छात्रों के लिए अच्छा काम कर रहा है तो इससे अच्छी बात और कुछ हो नहीं सकती है। फ्री की क्लासेस आप यूपी ट्रिपल एस सी की अगर पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ पे StudyWithPradeep पे आपकी क्लासेस स्टार्ट की जा रही हैं। आपको फ्री में सारी चीज़ें प्रोवाइड कराई जाएंगी, पूरी क्लास दी जाएगी। तो सबसे बड़ी चीज़, पहले आप इस चैनल को रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए अपना, यहाँ पे एडमिशन करवा लेंगे। एडमिशन करवाने से आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। फ्री में है एडमिशन, कोई भी शुल्क आपको नहीं देना है।
ताकि आने वाले भविष्य में आपके सौ नंबर के पेपर में आप अच्छा स्कोर कर सकें और अपने सिलेक्शन को सुनिश्चित कर सकें। इसी प्रकार से आप अपना काम करते रहिए। बदनाम करने वाले आपको बदनाम करने का प्रयास करेंगे, लेकिन जो अच्छा काम करता है उसका भाव बढ़ता ही जाता है, उसका मोल बढ़ता जाता है और धीरे धीरे वो निखरता चला जाता है। जिस प्रकार से लोग उन्हें बदनाम करने का प्रयास कर रहे थे, लेकिन खान सर उतने ही निखरते चले जा रहे हैं, उसी प्रकार से आप भी निखरने का प्रयास करिए, आगे बढ़ने का प्रयास करिए। कोई व्यक्ति ऐसा नहीं है जो धरती पे आपको पीछे कर सके जब तक आप खुद से पीछे नहीं जाना चाहते हैं। आपका दुश्मन, आपका हित कोई और नहीं है, सिर्फ और सिर्फ एक व्यक्ति है और वो खुद आप हैं। तो अपना हित बनिए, अपने लिए अच्छे काम करिए, समाज के लिए अपने अच्छे काम करिए, अपने देश के लिए अच्छे काम करिए। जो एक जड़ता है, एक तरलता है, एक नियम है जिससे आप अपने जीवन को निखार सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं। आप जल्दी से रजिस्ट्रेशन कर दीजिए, eight double zero four one zero nine nine eight nine पर whatsapp करिए। फिर हम आपसे मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय।